आज हम पढ़ेंगे अलंकार। अलंकार का शाब्दिक अर्थ है आभूषण। जिस प्रकार महिलाएं अपनी सुंदरता बढ़ाने के लिए आभूषणों का प्रयोग करती हैं, उसी प्रकार भाषा को सुंदर बनाने के लिए अलंकारों का प्रयोग किया जाता है। अर्थात जो शब्द काव्य की शोभा बढ़ाते हैं उन्हें अलंकार कहते हैं। अलंकार शब्द अलम शब्द के साथ क्री धातु से बना है। अलम के तीन अर्थ होते हैं, सजाना, रोकना तथा पर्याप्त होने का भाव। अलंकार शब्द ये तीनों भाव प्रकट करता है। पहला, जिससे काव्य में सौंदर्य उत्पन्न हो वह अलंकार है। यह अलंकार का पहला अर्थ है। वह सौंदर्य इस प्रकार का हो कि कहना पड़े कि बस इससे अधिक क्या कहा जाए। यह अलंकार का दूसरा अर्थ है। अलंकार से काव्य में पूर्णता आती है। यह अलंकार का तीसरा अर्थ है। कक्षा दस के पाठ्यक्रम में छह अलंकार सम्मिलित किए गए हैं। अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार तथा मानवीकरण अलंकार। इन छह अलंकारों को शब्दालंकार और अर्थालंकार में विभाजित किया जा सकता है। अनुप्रास अलंकार तथा यमक अलंकार शब्दालंकार के अंतर्गत आते हैं। उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार तथा मानवीयकरण अलंकार अर्थालंकार के अंतर्गत आते हैं। जहाँ एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार होने के कारण सौंदर्य उत्पन्न होता है या चमत्कार उत्पन्न होता है, वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। अनुप्रास अलंकार के उदाहरण, तरणी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाये। यहाँ त की आवृत्ति बार बार होने के कारण अनुप्रास अलंकार है। पुलक प्रकट करती है धरती हरित तृणों की नोकों से। पुलक और प्रकट, यहाँ प की आवृत्ति बार बार हो रही है, इसलिए यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। यमक अलंकार, जहाँ एक ही शब्द की आवृत्ति बार बार हो लेकिन उसका अर्थ हर बार भिन्न हो, वहाँ यमक अलंकार होता है। यमक अलंकार का उदाहरण, कनक कनक ते सोगुनी मादकता अधिकाए, या खाए बोराए वा पाए बोराए। इस दोहे में कनक शब्द दो बार प्रयोग हुआ है। पहले कनक का अर्थ है धतूरा और दूसरे कनक का अर्थ है स्वर्ण यानी सोना। धतूरा खाने से मद हो जाता है अर्थात नशा हो जाता है और सोने को पाने से भी नशा हो जाता है। कवि सोने और धतूरे की तुलना कर रहा है। दोनों के लिए एक ही शब्द का प्रयोग होने के कारण यहाँ यमक अलंकार है।
दूसरा उदाहरण है, काली घटा का घमंड घटा। यहाँ घटा शब्द का प्रयोग दो बार हुआ है। शब्द एक ही है, लेकिन उसके अर्थ भिन्न भिन्न हैं। पहली घटा का अर्थ है बादल और दूसरी घटा का अर्थ है कम होना। अतः यहाँ पर यमक अलंकार है। जहाँ किसी व्यक्ति या वस्तु की तुलना किसी अन्य व्यक्ति या वस्तु से की जाती है, वहाँ उपमा अलंकार होता है। उपमा अलंकार का उदाहरण है, हाय फूल सी कोमल बच्ची, हुई राख की थी ढेरी। इस उदाहरण में बच्ची की तुलना फूल से की गई है। बच्ची फूल की तरह कोमल थी। दूसरा उदाहरण है, हरिपद कोमल कमल से, भगवान के चरणों की तुलना कमल से की गई है। भगवान के चरण कमल की तरह कोमल हैं। रूपक अलंकार, जहाँ उपमान और उपमेय में कोई अंतर दिखाई न दे, वहाँ रूपक अलंकार होता है। रूपक अलंकार के उदाहरण हैं, मैया मैं तो चंद्र खिलौना लही हूँ और पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। दोनों उदाहरणों में उपमान और उपमेय में कोई भी अंतर दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए यहाँ पर रूपक अलंकार है। अतिशयोक्ति अलंकार, जहाँ किसी बात का बढ़ा चढ़ा कर वर्णन किया गया हो, वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार होता है। अतिशयोक्ति अलंकार के उदाहरण हैं, देख लो साकेत नगरी स्वर्ग से मिलने गगन को जा रही, मैं तो राम विरह की मारी मोरी मुंदरी हो गई कंगना। दोनों ही उदाहरणों में बात का बढ़ा चढ़ा कर वर्णन किया गया है, इसलिए यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार है। छठा और अंतिम अलंकार है मानवीकरण अलंकार, जहाँ निर्जीव चीज़ों में मानवीय गुणों का आरोप करके उनका चित्रण सजीव की तरह किया जाए, वहाँ मानवीकरण अलंकार होता है। मानवीकरण अलंकार के उदाहरण हैं, रात में जब चाँद चरखा कातता है, मेघ आए बड़े बंठन के संवर के, फूल खिले कलियाँ मुस्काईं। इन तीनों ही उदाहरणों में निर्जीव चीज़ों में मानवीय गुणों का आरोप करके उनका चित्रण सजीव की तरह किया गया है, अतः यहाँ पर मानवीकरण अलंकार है।